Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के वीडियो में 2018 लास्ट और 2019 यानी कि जनवरी से लेकर जुलाई तक की जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स लॉन्च हुई हैं, उनके जो भी ऑथर हैं उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूट पाए एग्जाम में। इसमें इंटरनेशनल और नेशनल जितने भी ऑथर हैं सबको शामिल किया गया है। और एक चीज़ मैं बता दूं, इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है। जो स्टार्टिंग के थर्टी क्वेश्चन हैं उनमें मैंने उन बुक्स को रखा है और उन ऑथर्स को रखा है जिन बुक का जो विमोचन है और लॉन्चिंग है इसी साल हुई है, मतलब 2019 में जिनका लॉन्चिंग हुआ है। और जो लास्ट के 20 क्वेश्चंस हैं उनमें मैंने उन बुक्स और ऑथर्स को रखा है जिनके जिनसे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में और बार बार रिपीट होते हैं। तो स्टार्टिंग के 30 और लास्ट के 20, यानी कि आज हम कुल 50 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और यदि वीडियो हेल्पफुल लगता है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं और अब हमें टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, साथ ही आप फेसबुक पर भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, most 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 important question है, वी आर डिस्प्लेस्ड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है मलाला यूसुफजई के द्वारा। मलाला यूसुफजई के बारे में एक मैं करंट का क्वेश्चन आपको बता दूं, जो मलाला यूसुफजई है इन्हें हाल ही में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा ग्लिट्समैन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। हाल ही का ये क्वेश्चन है मलाला यूसुफजई। और अवार्ड का क्या नाम है? ग्लिट्समैन पुरस्कार। जो मैंने अवार्ड वाला वीडियो बनाया है उसमें मैंने इनके बारे में डिस्कस किया है। और एक चीज़ मैं बता दूं, 2014 में 17 वर्ष की उम्र में, कितने 17 इयर्स की उम्र में इन्हें नोबल पीस प्राइज़ से भी सम्मानित किया जा चुका है, जो कि नोबल पुरस्कार के इतिहास में सबसे कम उम्र की नोबल पुरस्कार विजेता हैं। क्या नाम है इनका? मलाला यूसुफजई। नाम आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में लॉन्च की गई किताब विवेक दीपनी किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है आदि शंकराचार्य जी के द्वारा। और ये लॉन्च किसके द्वारा की गई? तो दोस्तों यह लॉन्च की गई थी वेंकैया नायडू जी के द्वारा। और वेंकैया नायडू जी है कौन? यह भारत के उपराष्ट्रपति हैं। फिर हमारा अगला प्रश्न है, विस्पर्स ऑफ टाइम यह बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है डॉक्टर कृष्णा सक्सेना के द्वारा। और इसका विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो इसका विमोचन किया गया था स्मृति ईरानी जी के द्वारा। और इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है? इनका निर्वाचन क्षेत्र है अमेठी।
फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में लॉन्च की गई गेम चेंजर किताब मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, यह किसके द्वारा लिखी गई? तो दोस्तों गेम चेंजर जो बुक है वह शाहिद अफरीदी की आत्मकथा है और यह लिखी किसके द्वारा गई है? यह शाहिद अफरीदी और वजाहत एस खान यानी कि उपर्युक्त दोनों के द्वारा लिखी गई है। बुक का नाम है गेम चेंजर। अच्छा, शाहिद अफरीदी आप सभी जानते हैं, पाकिस्तान क्रिकेटर हैं। और बात पाकिस्तान की आई है तो मैं एक चीज़ बता दूं, पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। और प्रधानमंत्री कौन है? क्रिकेटर इमरान खान। और पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। और भारत और पाकिस्तान को कौन सी रेखा विभाजित करती है? कई बार पूछा जाता है, वह है रेड क्लिफ रेखा। क्या रेखा है? रेड क्लिफ रेखा। ये भी आप याद रखिएगा। एक करंट अफेयर का क्वेश्चन मैं बता दूं पाकिस्तान से रिलेटेड। एक्चुअली दो करंट अफेयर के क्वेश्चन है पाकिस्तान से रिलेटेड। एक तो यह कि हाल ही में गन्ने के रस को पाकिस्तान ने अपना राष्ट्रीय पेय घोषित किया है। किसे घोषित किया है? गन्ने के रस को। और दूसरा ये कि जो पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं, क्या नाम है उनका? शोएब खान, शोएब मलिक नाम है उनका। उन्होंने संन्यास ले लिया है, क्रिकेट के सारे प्रारूपों से संन्यास लिया है। नाम है उनका शोएब मलिक, ये भी आपको याद रखना है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, नो स्पिन किसके द्वारा लिखी गई आत्मकथा है? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों यह लिखी गई है शेन वॉर्न के द्वारा। और शेन वॉर्न कौन है? तो दोस्तों यह है ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी हैं। कौन है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी शेन वॉर्न। और केन विलियमसन कौन है? तो दोस्तों आप लोगों ने इनके बारे में करंट अफेयर का क्वेश्चन ज़रूर पढ़ा होगा। केन विलियम्स को अभी आईसीसी वर्ल्ड कप में पर्सन ऑफ द टूर्नामेंट खिताब से सम्मानित किया गया था और यह न्यूजीलैंड के कैप्टन है। क्या नाम है इनका? Kane Williamson. फिर हमारा अगला प्रश्न है, 281 एंड इट्स बियॉन्ड किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है वीवीएस लक्ष्मण के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है? वीवीएस लक्ष्मण के द्वारा। यह भारत के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज रह चुके हैं वीवीएस लक्ष्मण। फिर हमारा अगला प्रश्न है, Virat the making of a champion यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है दो पर्सन के द्वारा, नीरज झा और विधांशु कुमार, यानी कि उपर्युक्त दोनों के द्वारा लिखी गई है। Virat the making of a champion. अच्छा, बात विराट कोहली की आई है तो मैं इनके बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक तो ये बहुत सारे ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। कौन कौन से ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर हैं? इन्हें हाल ही में, मतलब कि इन्हें और अनुष्का शर्मा दोनों को ही मिंट्रा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है और इन्हें और ऋषभ पंत दोनों को ही हिमालय फेस वॉश का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इसके लिए मैंने एक ट्रिक भी बनाई है, यदि आप लोगों ने ब्रांड एम्बेसडर की ट्रिक नहीं देखी है तो Online Study Point के प्लेलिस्ट में ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो है।
मिंट्रा का ब्रांड एम्बेसडर, फिर हिमालय फेस वॉश का ब्रांड एम्बेसडर, ऊबर टैक्सी का brand ambassador, Punjab national bank का ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है? और किसका ब्रांड एम्बेसडर? अमेरिकन टूरिस्टर का ब्रांड एम्बेसडर। तो ये सारे ब्रांड एम्बेसडर, इन सारे ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर है विराट कोहली। और एक चीज़ करंट अफेयर का क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी द्वारा इन्हें international cricketer of the year में मतलब फ़र्स्ट रैंकिंग मिली है आईसीसी के द्वारा इन्हें। और हाल ही में CEAT international cricketer of the year और CEAT international batsman of the year खिताब से भी नवाजा जा चुका है। क्या नाम है इनका? विराट कोहली। तो इस प्रश्न से हमको इतनी जानकारी मिल जाती है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, winning like a Sourav, think and success like a Ganguly किसके द्वारा लिखी गई है? दोस्तों यह लिखी गई है अभिरूप भट्टाचार्य जी के द्वारा। तो इस बुक का नाम आप याद रखिएगा, winning like a Sourav, think and success like a Ganguly. फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में क्रिक जोन नाम की पहली महिला पत्रिका का विमोचन किसके द्वारा किया गया? यह most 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 important question है क्योंकि यह पहली महिला पत्रिका है। नाम क्या है? क्रिक जोन। तो इसका विमोचन किया गया है दोस्तों स्मृति मंधाना के द्वारा। लेकिन इसके प्रकाशक कौन है? तो दोस्तों इसके प्रकाशक पूछा जाए तो इसके प्रकाशक है यश लोहाटी। क्या नाम है? यश लोहाटी। और मिताली राज कौन है? तो यह भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कैप्टन है। और झूलन गोस्वामी से भी रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि नादिया एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है? तो नादिया एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है झूलन गोस्वामी को। फिर हमारा अगला प्रश्न है, under down saving the idea of India किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है पी चिदम्बरम जी के द्वारा। और यह है कौन? यह भारत के पूर्व वित्त मंत्री रह चुके हैं। और इस बुक का विमोचन किसने किया? तो इस बुक की विमोचन यानी कि लॉन्चिंग की गई पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी जी के द्वारा। और ये पूर्व उपराष्ट्रपति थे और प्रणब मुखर्जी जो थे वह भारत के पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं और अभी हाल ही में इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो इस प्रश्न से हमको इतनी जानकारी मिल जाती है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, बदलते भारत किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है भारत के पूर्व वित्त मंत्री और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के द्वारा, बदलते भारत। फिर हमारा अगला प्रश्न है, यह भी मनमोहन सिंह जी से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। आप लोगों ने ये मूवी देखी होगी द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर. तो यह बुक किसके द्वारा लिखी गई है? दोस्तों यह लिखी गई है संजय बारू जी के द्वारा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, Maharana Pratap the invisible warriors किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है रीमा हुजा के द्वारा। और इन्होंने इस बुक में हल्दी घाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की वीरता का बखान किया है। बुक का नाम क्या है? Maharana Pratap the invisible warriors. फिर हमारा अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध इंटरनेशनल किताब मिल्कमैन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिल्कमैन किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह लिखी गई है एना बर्न्स के द्वारा। पिछले साल आप लोगों ने इनका नाम खूब सुना होगा, एना बर्न्स। यह मैन बुकर पुरस्कार विजेता भी हैं एना बर्न्स, और यह एक आयरिश ब्रिटिश लेखक है। नाम क्या है? एना बर्न्स।
फिर हमारा अगला प्रश्न है, सेलेस्टियल बॉडीज़ किसके द्वारा लिखी गई है? Most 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 important question है, यह इसी साल का क्वेश्चन है। और इस बुक की जो ऑथर है उनको इस साल का मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार भी मिला था। क्या नाम है इनका? इनका नाम है जोखा अलार्थी। और आपसे यदि कठिन क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यह पूछा जा सकता है कि जोखा अलार्थी किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? तो यह बिलोंग करती है ओमान से। कहाँ से? ओमान से। फिर हमारा अगला प्रश्न है, फ्लाइट्स किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है ओल्गा टोकार्चुक के द्वारा और यह एक पॉलिश लेखक है। क्या है यह? एक पॉलिश लेखक है। ये नाम आपको याद रखना है। और रीमा आहूजा के बारे में अभी मैंने बताया, इन्होंने महाराणा प्रताप के ऊपर बुक लिखी है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, रूल ब्रेकर्स किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों रूल ब्रेकर्स जो बुक है वह लिखी गई है प्रीति शिनॉय के द्वारा। और प्रीति शिनॉय है कौन? तो प्रीति शिनॉय शिनॉय जो है एक बहुत फेमस पर्सनैलिटी हैं और फोर्ब्स इंडिया की सौ प्रभावशाली हस्तियों में इनका नाम है। नाम क्या है? प्रीति शेनॉय। फिर हमारा अगला प्रश्न है, एग्जाम वॉरियर्स, मोस्टली एग्जाम में पूछा जा चुका है क्वेश्चन, एग्जाम वॉरियर्स किसके द्वारा लिखी गई किताब है? तो यह हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लिखी गई किताब है। मोदी जी की यदि हम बात करें तो इन्होंने योजना आयोग के स्थान पर अब नीति आयोग ले आए हैं, अभी नहीं लाए हैं, 2015 में आ चुका है यह नीति आयोग, ठीक है। और प्रधानमंत्री जी से रिलेटेड करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चंस हैं, इन्हें कई कंट्रियों ने अपने जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान होते हैं उनसे सम्मानित किया है, जैसे कि एक है Philip Kotler presidential award, Seoul शांति पुरस्कार और चैंपियन ऑफ द अर्थ यह यूएन के द्वारा दिया गया था सोलर अलायंस के क्षेत्र में काम करने के लिए। तो ये कुछ अवार्ड हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिए गए हैं। और एग्ज़ाम वॉरियर्स बुक तो लिखी थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, लेकिन इस बुक की लॉन्चिंग यानी कि विमोचन किसके द्वारा किया गया था? तो उस समय की विदेश मंत्री जो थी सुषमा स्वराज जी, उनके द्वारा किया गया था। और रामनाथ कोविंद जी आपको तो पता ही है भारत के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट हैं। फिर हमारा अगला प्रश्न है, ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जो थे बराक ओबामा, उनके द्वारा लिखी गई है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, what do sorry I do what I do किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है रघुराम राजन जी के द्वारा। और रघुराम राजन जी हैं कौन? यह आरबीआई के तेईसवें गवर्नर हैं। और चौबीसवें कौन थे? उर्जित आर पटेल, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया था। और अभी कौन है? तो अभी पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी। और एन के सिंह कौन है? एन के सिंह सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं। सॉरी, एन के सिंह जी जो हैं यह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं और जो के एम सुब्रमण्यम हैं वह भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। जो भी बजट पेश किया गया था इन्हीं के द्वारा तैयार किया गया था और पेश किसके द्वारा किया गया था? भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा पेश किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, खूनी बैसाखी किसके द्वारा लिखी गई है? पहले तो इसका मतलब क्या है आपको जान लेना चाहिए। तो आप सभी जानते हैं अभी तेरह अप्रैल को मतलब 2019 को जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसके सौ वर्ष पूर्ण पूर्ण हो चुके हैं और इसी उपलक्ष्य में इस बुक का विमोचन किया गया है। नाम क्या है? खूनी बैसाखी। और इसे लिखा किसने है? इसे लिखा है श्री सूरी ने। और यदि पूछा जाए इसकी लॉन्चिंग किसके द्वारा की गई, यानी कि विमोचन किसके द्वारा किया गया, तो इसका विमोचन किया गया नवदीप सिंह सूरी जी के द्वारा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, एल्यूमिनियम द फ्यूचर मेटल किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है तपन कुमार चंद के द्वारा। और तपन कुमार चंद हैं कौन? यह नालको के एमडी हैं। किसके एमडी? नालको के एमडी हैं। फिर हमारा अगला प्रश्न है, द इंग्लिश पेशेंट किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है माइकल ओंडाटेजे द्वारा। किसके द्वारा? माइकल ओंडाटेजे द्वारा। और यह क्या है? यह एक उपन्यास है, द इंग्लिश पेशेंट. फिर हमारा अगला प्रश्न है, अयोध्या आस्था का शहर कलह का शहर किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है वेल सिंह के द्वारा। दोस्तों हमको बुक के अंदर डिटेलिंग में नहीं जाना, हमें केवल ऑथर का नाम याद रखना है जो कि एग्जाम में मोस्टली पूछा जाता है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, डेमोक्रेसी ऑन द रोड किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है रुचिर शर्मा के द्वारा। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाथियों के बीच चींटी, या इसे इंग्लिश में आपसे पूछा जा सकता है आंट्स एमंग एलिफेंट, पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है सुजाता गिदला के द्वारा। ये एक बहुत बहुत फेमस राइटर हैं और 2018 में इन्हें शक्ति भट्ट पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। मैंने बहुत सारे अवार्ड्स बताए हैं, एक पूरा अवार्ड का वीडियो मैंने बता बना चुका है। आप लोगों ने यदि वो अवार्ड का वीडियो नहीं देखा दोस्तों तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, उसमें टॉप फोर्टी अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन है जिसमें आपके सारे ही अवार्ड 2019-18 के कवर हो जाते हैं, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, अ रूरल मैनिफेस्ट किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है वरुण गांधी जी के द्वारा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, अच्छा, 28, 29, 30, इसमें जो बुक्स हैं उनकी ऑथर तो एक ही है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है अरुंधति भट्टाचार्य, सॉरी अरुंधति राय। बहुत फेमस लेखिका हैं और यह इंग्लिश की सुप्रसिद्ध लेखिका है, इंग्लिश लैंग्वेज की। इनकी तीन प्रमुख कृतियाँ बहुत फेमस है जो ये तो अभी अभी आई है, माई सडीसियस हार्ट, ये अभी की किताब है 2019 की, अभी एक महीने भी नहीं हुई मुझे लगता है। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। और the ministry of utmost happiness mostly बार पूछा जाता है। The God of small things, और इस बुक के लिए the God of small things के लिए इन्हें मैन बुकर पुरस्कार भी मिल चुका है। नाम क्या है? अरुंधति राय। तो इस प्रश्न से हमको इतनी जानकारी मिल जाती। अभी मैंने क्या कहा कि जो टॉप थर्टी क्वेश्चंस होंगे उन्हें मैं 2019 में जो बुक्स लिखी गई और जो उनके ऑथर थे उनके बारे में डिस्कस करूंगी, और जो अंतिम के ट्वेंटी क्वेश्चन हैं उनको मैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं उन क्वेश्चंस को मैंने ऐड किया है थर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चंस में। तो चलिए वन लाइनर में हम डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है आपसे पूछा जाता है, तो यह है चाणक्य। इंडिका के लेखक मेगस्थनीज। पंचतंत्र विष्णु शर्मा मोस्टली बार पूछा जाता है, पंचतंत्र के लेखक हैं विष्णु शर्मा। फिर स्पीड पोस्ट के लेखक कौन है? यह है शोभा डे। अच्छा, कुछ क्वेश्चन में लोगों को कंफ्यूजन होता है मोस्टली बार, शाहनामा, अकबरनामा और बाबरनामा। सॉरी ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है शाहनामा का। शाहनामा, अकबरनामा, बाबरनामा, लोगों को कंफ्यूजन रहता है। लोग सोचते हैं शाहनामा है मतलब शाहजहां ने लिखा है, अकबरनामा है मतलब अकबर ने लिखा है, तो ऐसा नहीं है। शाहनामा लिखा गया है फिरदौसी के द्वारा, अकबरनामा लिखा गया है अबुल फजल के द्वारा, और बाबरनामा किसके द्वारा लिखा गया है? बाबरनामा लिखा गया है बाबर के द्वारा, इन्होंने स्वयं ही लिखा है। फिर हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखा गया है? तो हुमायूं नामा लिखा गया है गुलबदन बेगम के द्वारा। यह कौन थी? यह बाबर की बेटी थी और हुमायूं की बहन थी, लेकिन हुमायूं की सौतेली बहन थी। क्या नाम था इनका? गुलबदन बेगम। और यंग इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह लिखी गई है महात्मा गांधी जी के द्वारा। फिर सूटेबल बॉय किसके द्वारा लिखी गई? ये भी मोस्टली बार पूछा जाता है। यह लिखी गई है विक्रम सेठ के द्वारा। और ट्रेन टू पाकिस्तान, तो दोस्तों यह लिखी गई है खुशवंत सिंह के द्वारा। और India divided most important question, यह लिखी गई है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा। और संविधान सभा के जो पहले स्थायी अध्यक्ष थे वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ही थे, doctor Rajendra Prasad. Wings of fire most important question है, यह लिखी गई है एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा। ठीक है, एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा, और इसे इन्हें भारत के मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है।
फिर हमारा अगला प्रश्न है Harry Potter, most important question, यह लिखी गई है जेके रॉलिंग जी के द्वारा। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में मैंने जितने भी नेशनल और इंटरनेशनल बुक्स हैं और उनके ऑथर हैं, सबके बारे में डिटेलिंग में डिस्कस किया है। जितना भी इस क्वेश्चन से पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, सब कुछ मैंने ऐड किया है। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। यदि पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। फिर स्ट्रगल इज़ माई लाइफ, यह लिखा गया है दोस्तों नेल्सन मंडेला के द्वारा। और सभी जानते हैं नेल्सन मंडेला कौन थे, ठीक है। और 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला दिवस भी मनाया जाता है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। फिर अगला आता है मीन कैम्प, मेरा संघर्ष, बहुत फेमस बुक है, यह लिखी गई है एडोल्फ हिटलर के द्वारा। फिर वेल्थ ऑफ नेशन, यह लिखा गया है एडम स्मिथ के द्वारा। और मदर इंडिया लिखा गया है कैथरीन मिया के द्वारा। और most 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 important book है, पिछले साल कई एग्जामों में पूछा गया है यह। जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों यह लिखी गई है रूपयार्ड किपलिंग के द्वारा। तो दोस्तों यह थे आज के जो बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड टॉप फिफ्टी, सॉरी टॉप, हाँ, टॉप फिफ्टी क्वेश्चन थे, उनके बारे में डिस्कस किया गया। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो आप जितनी तारीफ़ मेरी आवाज़ की करते हैं उतना ही आप इस वीडियो के बारे में लिखें कि आप लोगों को कितना पसंद आया है। और यदि पसंद आता है तो प्लीज़ अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। मैं बार-बार कहती हूँ आप शेयर ज़रूर किया करिए। और आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और Online Study Point को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। और आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक में चाहिए ये भी ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.